नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC ANM 7189 नियुक्ति पत्र शासनादेश नोटिस। आज मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन ज्ञापन के साथ साथ नोटिस जारी होने का आश्वासन। अगर दोस्तों नोटिस आज नहीं जारी हुई तो अभ्यर्थियों का अगला कदम क्या रहेगा? वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों मुख्यमंत्री जी आज बनारस में आ रहे हैं, चार बजे से लेकर पाँच बजे तक उनका कार्यक्रम है। मैं सुबह के वीडियो में बता दिया था कि चार बजे मुख्यमंत्री जी आएंगे और दो दिवसीय दौरा है मुख्यमंत्री जी का बनारस में। और बहुत ज़्यादा अभ्यर्थी अभी अभी की अपडेट मैं आप लोग को बता रहा हूं कि बनारस में बहुत ढेर सारी एएनएम बहनें पहुंच चुकी हैं, जहां पर मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम है और वहां पर अपॉइंटमेंट भी लेने की कोशिश कर रही हैं और जहां तक है अपॉइंटमेंट भी मिल जाएगा। और इसके बाद जो है ज्ञापन जो है दोस्तों, ज्ञापन जो है मुख्यमंत्री जी तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब भर्ती में कुछ रहा नहीं गया है, बस मुख्यमंत्री जी का काम है। और ज्ञापन का कार्यक्रम दोस्तों आज भी होगा और कल भी होगा और उसके बाद कल मुख्यमंत्री जी लखनऊ के लिए रवाना हो जाएंगे। और अगर आज शाम तक दोस्तों नोटिस नहीं आती है तो अभ्यर्थियों का अगला कदम क्या रहेगा? दोस्तों सभी लोग साथ हो जाइए, जितने प्रोविजनल के अभ्यर्थी हैं, जितने वेदल्ट के अभ्यर्थी हैं, जितने जो है सात हज़ार एक सौ नवासी फ्रेश एएनएम बहन हैं, सभी यह भर्ती दोस्तों एक है, अलग नहीं है। देखिए प्रोविजनल की बहनें जितनी हैं, जब तक यह भर्ती जो है सात हज़ार एक सौ नवासी अभ्यर्थियों का नियुक्ति पत्र का रास्ता नहीं क्लियर होगा तब तक आपका भी रास्ता नहीं क्लियर होगा। इसलिए आप लोग सभी लोग एकजुट होकर इस भर्ती को क्लियर कराने में सहयोग करें। आज बात यही हुई दोस्तों, फिर एक बार आश्वासन मिला है कि आज नोटिस जारी हो जाएगी और 6 फरवरी को नियुक्ति पत्र की बात चल रही है। विभाग की तरफ से सारी तैयारियां पूरी हैं, विभाग अपना काम करके बैठा है। सभी जिले पर जो है दोस्तों, सभी पचहत्तर जिले पर जो है सीएमओ सर को ईमेल कर दिया गया है और सभी सीएमओ सर के ईमेल पर पीडीएफ भी भेज दी गई है। दोस्तों शासनादेश नोटिस जो है वह जल्द ही जारी होने की बात कही जा रही है। और यह जो पीडीएफ भेजा गया दोस्तों, आज यह कई दिन हो गया है भेजे, सभी काम पूर्ण हो गए हैं। और इसके साथ में जो है अभ्यर्थियों का अगला कदम यही है, अगर आज नोटिस नहीं जारी होती है तो सभी जितनी सिलेक्टेड एएनएम बहनें हैं, प्रोविजनल एएनएम बहनें हैं और वेदल्ट की एएनएम बहनें, यानी आठ हज़ार आठ सौ इकतीस अभ्यर्थी लखनऊ में अपॉइंटमेंट लेने के बाद जो है वहाँ पर ज्ञापन देंगी कि हमारी नियुक्ति जल्द से जल्द कराई जाए। दोस्तों अगर दस फरवरी के पहले पहले नियुक्ति नहीं हुई आप लोगों की तो फिर यह भर्ती जो है और डिले होती चली जाएगी और नियुक्ति पत्र आप लोगों को कहीं ऐसा ना हो होली के लगभग में मिलना मिले। क्योंकि दोस्तों अब जो है देखिए मुख्यमंत्री जी जो भी काम करते हैं वह जो है सभी लोगों को बता कर करते हैं, दिखा कर करते हैं कि हमने देखिए कितनी साफ़ सुथरी भर्ती की है। आप लोग भी देखिए इस सरकार में इतनी साफ़ सुथरी भर्ती हो रही है और अन्य सरकार में ऐसी भर्ती नहीं हुई है। तो यह सब जो है मुख्यमंत्री जी का काम है दोस्तों। हर भर्तियों में मुख्यमंत्री जी ऐसे ही करते आते हैं। हर भर्ती में जो है नियुक्ति पत्र अपने हाथों से देते हैं मुख्यमंत्री जी। जब से मुख्यमंत्री जी अपने कार्यकाल में आए हैं, जितना भी साल इनको हुआ है, पाँच साल छः साल जो भी हो गया हो, और लेकिन यह है कि जितनी भी भर्तियां हैं सभी अपने हाथों से जो है नियुक्ति पत्र अपने हाथों से ही अभ्यर्थियों को दे रहे हैं। तो वो इस भर्ती में भी जो है वह अपने हाथों से ही नियुक्ति पत्र देंगे। तो अभ्यर्थियों का अगला कदम यही है कि लखनऊ ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में छः फरवरी को पहुँचें। जितनी एएनएम बहनें हैं वहाँ पर पहुँचें, वहाँ पर अपने बात को रखें और बताएं कि सर हमारे भी भविष्य के बारे में सोचिए, भर्ती बहुत डिले होती जा रही है। ज्ञापन दें, ज्ञापन देने के बाद जो है चुपचाप अपने घर के लिए चले आएँ। हो सकता है मुख्यमंत्री जी का मन बदले, जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र आप लोग के हाथ में हो जाए। क्योंकि प्रोग्राम तो दोस्तों रहते ही हैं, मुख्यमंत्री जी हमेशा व्यस्त रहते हैं, इसलिए आप लोग ये सब मत सोचिए, यह भी आपका ही जो है मुख्यमंत्री जी का ही काम है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों। आज शाम तक अगर नियुक्ति पत्र नहीं आता है तो ज़रूर जो है आप लोगों को सोमवार को यानी छः फरवरी को लखनऊ पहुंचना है हर हाल में। जितनी भी एएनएम बहनें सुन रही हैं सभी लोगों को वहां पहुंचना है और शांतिपूर्वक ज्ञापन देकर अपने घर को लौटना है। दोस्तों बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि सर कल आप कह रहे थे नोटिस आने की बात। दोस्तों कल नोटिस आने की बात सही थी, मैं आपको बता रहा हूं कि नोटिस आने की बात सही थी। शाम पाँच बजे के लगभग में क्लियर हो गया था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि जो है नोटिस नहीं आई। अब अभी तक भी जो है अपडेट यही बात चल रही है कि आज भी नोटिस आने की बात हो रही है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों, जो अपडेट मिलती है वही अपडेट मैं आप लोगों तक पहुंचाता हूं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।